हरियाना के जीन्द में मंगलवार सुबह बड़ा हाथसा हो भया हरिद्वार से अस्थिया विसर्जन कर लोट रहे नार्नोद के एक परिवार के लोगों की गाड़ी कैथल रोड पर गाउं कंडेला के पास ट्रक से टकरा गई हाथसे में दो महिलाओं समेट 6 व्यक्तियों की मोथ हो गई मृतकों में एक व्यक्ति पंजाब में रिस्तेदारी से आया था मृतकों में 15 से लेकर 70 साल तक के व्यक्ति शामिल है गायलों को जीन्द के नागरिक अस्पताल में दाखिल करवाया गया है जानकारी के अनुसार हिसार के नार्नोद गाउं के प्यारे लाल की मोत हो गई थी उसके परिजन फूल चुगने के बाद उनको शोमार को गंगा में प्रवाहित करने हरिद्वार गए थे अस्तिया विसर्जन करके वापिस लोट रहे थे कि जीन्द के टंडेला में लक्षय मिल्क पलांट के पास उनकी पिकप गाड़ी को ट्रक ने सामने से टकर मार दी पिकप का अगला हिस्सा पूरी तरह से तूट गया सूचना के तुरंत बाद मोगे पर पहुँची पुलिस ने पिकप सवार लोगों को अस्पताल में भेजा इस मिजन हादसे में चन्नो, सिस्पाल, अंकुष, धन्ना वे सुर्जी देवी की मोत हो गई है इनके एक रिस्तेदार पंजाब निवासी व्यक्ती भी मृत को में शामिल है हादसे में जिस प्यारे लाल की अस्ती विसर्जन करने परीजन गए थे उनकी पतनी सुर्जी देवी की भी मोत हो गई है आपको बता दे कि टककर आमने सामने हुई है हादसे के बाद चालक ट्रक को मोके पर छोड़ कर भाग गया पुलिस ने ट्रक को कबजे मिल ले लिया है और आगी की कारवाई सुरू कर दी है ये कंडिला गाउं से पहले मेल पलाग के बास ट्रक का और पिकप का एक्सिडेंट होया है जिसके अंदर प्रेश वेक्ति सवार से अच्छे आदमी एक्सवार उचके है बागी इंजर्ड है जिनको रेफर्ट किया गया है अभी तक प्रिवार देने उन्हें किसी ने को इस्टेटमाट देखती है अभी तक आक्से कार्ण को जब तक प्रेवर किरिफकार नहीं होता है यह स्टेटमेंट नहीं देते हैं अब कोई सबस्क्री का यह तो नीद आई है यह गड़ी आमने सामने से टक्कर होई है मोक्के पर में गया नहीं हम लग मतलब हमारे को पोन गई है सुचना साथे पांच बसे पोन गया है तो भाई यह यह आद्षा हो गया और कोई अलेवा खांडा से कोई सबजी वाले गाट्डी थी वो लेके जामा थे और उन्हों न समाला उसने नालों पोन करया अग भाई अपने सोरकर विरात्री से हैंगे और छे पूरे हो गया जी छे आदमियों की डेट हो लिए क्या माम लोगे जी कैसे अद्षा बताओ यह नानों से जा रहे थे अर्दवार अर्थे अला के वाप सारे थे तो यहां पर आते तरफ एक्सिटेंट हो जाईए यह बता रहे हैं कंटे के वाप सारे वाप साए है